श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज हम 24 जुलाई साथ ही श्रावण माह की सोमवारी तिथि यानी कि 24 जुलाई को जो सोमवार पड़ रहा है, सावन का तीसरा सोमवार माना गया है। दोस्तों, इस सोमवार पर आप लोगों को पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताए हुए ये पांच महा उपाय हम इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, कहते हैं कि जो भी मनुष्य श्रावण माह के तीसरे सोमवार इन पांच महा उपायों को पूरे श्रद्धा के साथ करता है, पूरे विश्वास के साथ करता है, उसके जीवन की तमाम आर्थिक समस्या दूर होती है, तमाम कष्ट दूर होते हैं, तमाम जो भी जीवन में बाधा आ रही होती हैं वे समाप्त हो जाती हैं। तो इसी के साथ दोस्तों बने रहिए आज इस वीडियो के साथ। और इस वीडियो में आज हम पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताए हुए पांच दिव्य उपाय बताएंगे और पांच चमत्कारी उपाय बताएंगे। इन पांच चमत्कारी उपायों को कर आप अपने जीवन के तमाम कष्टों को दूर कर सकते हैं। आपके जीवन में जो भी समस्या आ रही है वे दूर हो जाएगी, आपकी मनोकामना पूर्ति होगी। और दोस्तों, ये जो पांच उपाय हैं, ये पांचों ही उपाय विभिन्न प्रकार के आपके जीवन में जो भी समस्या आ रही है सभी को दूर करेगा। इन उपायों को करने से आपकी मनोकामना भी पूर्ण होगी। कर्ज संबंधित अगर कोई समस्या जीवन में आ रही है तो वह भी समाप्त होगी। कोई भी आपकी बहुत बड़ी मनोकामना है जो कई दिनों से पूर्ण नहीं हो पा रही है तो वह भी पूर्ण होगी। घर में लड़ाई झगड़े होते हैं या फिर व्यापार के क्षेत्र में लाभ नहीं मिल पा रहा है या फिर घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो किसी ना किसी प्रकार के रोग से ग्रसित है, तो दोस्तों ये इस वीडियो में जो हम उपाय बताएंगे इन उपायों को आप अवश्य कीजिएगा। पांच महा उपाय हैं, आपके जीवन को, आपके भाग्य को बदल सकते हैं। तो दोस्तों ये जो उपाय हैं पूज्य गुरुदेव के स्वयं मुख से बताए गए हैं और बहुत ही कारगर और दिव्य उपाय हैं। एक बार विश्वास कर कर इन उपायों को कीजिएगा, आप लोगों को अवश्य ही लाभ की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आइए जानते हैं इस वीडियो में, वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि अन्य लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो सके। इसी के साथ कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय अवश्य लिखिएगा ताकि आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो सके, भगवान शिव आपकी सभी मनोकामना पूर्ण कर सके। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि श्रावण माह के तीसरे सोमवार सोमवार की तिथि को कौन से ऐसे पांच महा उपाय हैं जिन्हें करने से मनुष्य का दुर्भाग्य दूर होता है। तो दोस्तों सबसे पहला उपाय है मनोकामना पूर्ति के लिए। अगर आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना है जो काफ़ी दिनों से पूर्ण नहीं हो पा रही है, आप मतलब तरह तरह के उपाय टोने टोटके कर कर थक चुके हैं, तो एक बार विश्वास के साथ इस उपाय को कीजिएगा। आप लोगों को केवल श्रावण माह के तीसरे सोमवारी तिथि को यानी कि इस दिन सुबह आप स्नान करें। स्नान करने से पूर्व आप साफ वस्त्र पहन लें और फिर आप लोगों को एक पीतल का लोटा लेना है। पीतल के लोटे में आपको जल भर लेना है, थोड़ा सा कच्चा दूध डाल लेना है, एक या दो चम्मच। उसके बाद में आप लोगों को उस लोटे में थोड़ा सा पीला चंदन डाल लेना है और फिर आप लोगों को भगवान शिव के मंदिर में जाना है। ऐसे मंदिर में आपको जाना है जहाँ पर शिवलिंग स्थापित हो। दोस्तों, वहाँ पर मंदिर में जाकर आप लोगों को कुंभेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए, कुंभेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए मन में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए, बोलते हुए आप लोगों को शिवलिंग पर उस हल्दी चंदन वाले दूध को अर्पित करना है। उसके बाद में आप लोगों को वहीं पर बैठकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का 108 बार जप करना है। कुंभेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आप लोगों को जल अर्पित करना है। दोस्तों, कहा जाता है कि ऐसा करने से जातक की जो भी मनोकामना होती है वो शीघ्र से शीघ्र 24 घंटे में ही पूरी होती है। और दोस्तों, इसका लाभ आप लोगों को अवश्य मिलेगा, एक बार कर कर देखिएगा। दोस्तों, अगला उपाय है कर्ज मुक्ति के लिए। अगर आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है और कर्ज चुकने में नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है, कर्ज देखते ही देखते बढ़ता ही जा रहा है, तो ऐसे में आप श्रावण माह के इस तीसरे सोमवार के दिन केवल तीन बेलपत्रों वाली पत्तियां ले लें। तीन बेलपत्रों वाली पत्तियों की चिकनी साइड आप लोगों को ओम का निशान बनाना है, लाल चंदन से, लाल सिंदूर से, और दूसरी तरफ आप लोगों को अपनी मनोकामना लिख देनी है या फिर अपना नाम लिख देना है। उसके बाद में आपको साथ में एक लोटा जल लेना है और साथ ही आप लोगों को कुछ काली मिर्चें लेनी है, आठ, इक्कीस, एक सौ आठ, जो भी आपकी इच्छा हो। वहाँ पर आपको शिव मंदिर में जाना है। शिव मंदिर में जाकर आप लोगों को सबसे पहले नंदी महाराज के कान में आप लोगों को अपनी मनोकामना बोलनी है। आपको बोलना है कि हे महाराज, हमारे ऊपर जो भी कर्ज है, जो भी हमारे ऊपर ऋण है, वो जल्द से जल्द दूर हो जाए और हमें इस समस्या से बचाए। उसके बाद में आप लोगों को शिवलिंग के ऊपर बील पत्रों की तीनों पत्तियों को अर्पित कर देना है। अर्पित करने के बाद में आपको शिवलिंग के जलाधारी पर उन काली मिर्चों को अर्पित करना है और फिर आप लोगों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए शिवलिंग के ऊपर जल अर्पित करना है। दोस्तों, कहा जाता है कि इस कार्य को करने से कर्ज से छुटकारा मिलता है, धीरे धीरे ऋण समाप्त होने लगता है। वास्तव में ये जो उपाय है बहुत ही कारगरी है। जिन लोगों ने इस उपाय को किया है सभी को लाभ प्राप्त हुआ है, तो आपको भी लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि अगर आपके घर में कोई रोगी है, बहुत दिनों से किसी भी प्रकार की उसकी बीमारी है, ठीक नहीं हो रही है, रोगी रोग से ग्रसित है, तो एक बार इस उपाय को जरूर कीजिएगा, वास्तव में लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, घर में अगर कोई भी रोगी है, किसी भी प्रकार की बीमारी है, ठीक नहीं हो पा रही है, तो श्रावण माह के इस तीसरे सोमवार के दिन केवल आप एक जल का लोटा ले ले। जल के लोटे में आपको गंगा जल डालना है। अगर आपके घर में गंगा जल नहीं है तो आप ऐसा करें, थोड़ा शुद्ध पानी डाल लें और आपके घर के पूजा स्थल में से, पूजा स्थल पर रखा हुआ जो जल का लोटा है उसमें से एक से दो चम्मच उस जल वाले पानी में डाल लें और साथ ही आप लोगों को उस लोटे को लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाना है जहां पर शिवलिंग हो, वहां पर जाकर आपको श्रावण माह के तीसरे सोमवार सोमवारी तिथि को सोमवार के दिन आप लोगों को उस जल को, उस गंगा जल वाले शुद्ध जल को शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करना है। आपके घर में जो भी रोगी है, जो भी उसे बीमारी है, आपको बोलना है कि हे प्रभु, हे मेरे अधिदेव महादेव, इस समस्या को समाप्त करें। ऐसा बोलकर दोस्तों आप शिवलिंग के ऊपर जल को अर्पित कर दें। उसके बाद में जल अर्पित करते ही आप जहां पर जलाधारी पे होकर जल बहता है, उस बहते हुए जल में से आपको थोड़ा सा जल उस ही लोटे में भर लेना है और फिर आप लोगों को अपने घर आ जाना है। घर आते ही आप लोगों को उस जल को उस रोगी को पिलाना है जो आपके घर में रोग से ग्रसित है, और उसके थोड़ा सा जल का छींटे मार देने हैं और पूरे घर में भी आपको छींटे मार देने हैं। इससे घर का वातावरण भी ठीक रहेगा, घर में किसी भी प्रकार की आत बीमारियां प्रवेश नहीं करेंगी और रोगी को धीरे धीरे सभी प्रकार के रोगों से निजात प्राप्त होगी। ऐसे में ये उपाय वाकई में बड़ा ही कारगरी है। दोस्तों अब आइए जानते हैं व्यापार के क्षेत्र में अगर सफलता नहीं मिल पा रही है, व्यापार ठीक से नहीं चल पा रहा है, तो कौन सा उपाय करना चाहिए। दोस्तों कई बार कहते हैं कि जब हमारा व्यापार नहीं चल पाता है तो उसके पीछे एक नहीं बल्कि हजारों कारण होते हैं। कहते हैं कि व्यापार ना चलने के पीछे कारण होता है कि व्यापार स्थल पर हैवी यानी कि नेगेटिव एनर्जी का ज़्यादा हो जाना, और कहा जाता है कि जब व्यापार ठप हो जाता है, व्यापार नहीं चलता है, तो उससे जातक को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसी प्रकार दोस्तों व्यापार के कार्य में लाभ की प्राप्ति के लिए आप इस दिन श्रावण माह के तीसरे सोमवार यानी कि सोमवार के दिन आप इस उपाय को कर लें। आप लोगों को किसी भी बेलपत्र के पौधे की जड़ लानी है, जड़ को आप लोगों को अपने घर लाना है। अपने घर जड़ को लाकर आप लोगों को एक कपूर जलानी है। कपूर जलाकर कपूर में आप लोगों को थोड़ी सी धूप डालनी है। फिर उस धूप की धुआं में आप लोगों को उस बेलपत्र की जड़ को दिखाना है और फिर आप लोगों को अपनी मनोकामना बोलते हुए, जीवन में जो भी कष्ट आ रहे हैं जो बोलते हुए, अपने व्यापार में जो भी आपको सफलता चाहिए वो बोलते हुए उस बेलपत्र की लकड़ी में आप लोगों को लाल धागे से सात गांठें लगानी है और फिर उस बेलपत्र की लकड़ी को आप अपने घर के पूजा स्थल में भी रख सकते हैं या फिर अपने व्यापार स्थल पे भी रख सकते हैं। कहते हैं कि इससे घर में पैसा भी आने लगता है, घर में धन के मार्ग भी खुलते हैं। इसी के साथ ही ये भी कहा जाता है कि इस कार्य को करने से व्यापार भी धड़ाधड़ चलता है और व्यापार दूरों दूरों तक बढ़ता है। ऐसे में कहा जाता है कि इस उपाय को करने से व्यापार में वास्तव में लाभ की प्राप्ति होती है। ऐसे में दोस्तों साथ ही घर की सुख समृद्धि के लिए भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। घर की सुख समृद्धि के लिए इस दिन केवल आप श्रावण माह के तीसरे सोमवार आप एक चौमुखी दीपक ले लें।
कहते हैं कि चौमुखी दीपक में देसी घी डालकर और उसमें एक सिक्का डालकर अगर आप किसी भी शिव मंदिर की चौखट पर जलाकर आते हैं तो ये माना जाता है कि इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। साथ ही दोस्तों, श्रावण माह के इस तीसरे सोमवार आप पांच दीपक जलाएं और पांच दीपकों में से एक दीपक भगवान शिव के मंदिर में रखें, एक दीपक अपने घर के मुख्य द्वार पर रखें, एक दीपक अपने घर की रसोई में रखें, एक दीपक अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो वहाँ पर रखें। साथ ही दोस्तों कहते हैं कि इन पांच दीपकों को रखने से मनुष्य का दुर्भाग्य दूर होता है, सभी कार्य में सफलता का लाभ मिलता है, सभी कार्य बनते ही जाते हैं, हर क्षेत्र में लाभ की प्राप्ति होती है, धन के मार्ग खुलते हैं, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है और लाभ की प्राप्ति होती है, आर्थिक समस्या दूर होती है। दोस्तों ऐसे में जो है ये उपाय बहुत ही कारगरी है, तो इन उपायों को आप एक बार जरूर कर कर देखिएगा। भगवान शिव का आशीर्वाद आपके साथ सदा सदा हमेशा के लिए बना रहेगा। तो दोस्तों इन उपायों को आप श्रावण माह के तीसरे सोमवार यानी कि 24 जुलाई तिथि सोमवार, श्रावण माह की तीसरे सोमवार अवश्य करना है, वास्तव में आपको लाभ प्राप्त होगा। तो मित्रों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद जी, नमस्कार।